हाय अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। तीन चार दिन से मेरा गला बहुत ज़्यादा ख़राब है। अभी भी आपको मालूम पड़ गया होगा कि मेरा गला कैसे ख़राब है। आज के व्लॉग में थोड़ा एडजस्ट कर लो क्योंकि मेरी आवाज़ भी थोड़ी डिफरेंट आ रही होगी। आज Friday का दिन है, टाइम हो रहा है सिक्स फिफ्टीन। अभी अभी जस्ट पहुंचा हूँ मैं farm पर, क्योंकि पाँच बजे मैं गांव में था, Madanapalle में था, और मन कर रहा था कि farm पर आने का। बहुत दिन हो गए थे, पंद्रह बीस दिन हो गए थे, और और क्या कहते हैं, आम बहुत सारे तोड़ दिए हैं यहाँ पे। अब सिर्फ थोड़े से आम बचे हैं। सोचा आके देख लूँ थोड़ा और थोड़े से लेकर भी चले अगर मौका मिलेगा तो। और हमारे पीछे कैसी जंगल हो चुकी है देखो, अगर आपने देखा होगा इसको पहले के व्लॉग्स में तो कितने छोटे छोटे थे, अभी पूरा बढ़ चुका है, जंगल के जैसा हो चुका है। आगे की तरफ बढ़ते हैं हम, ऐसे ही थोड़ा सा चक्कर लगाते हैं। यहाँ पे मैंने बाइक को पार्क कर दिया है। कीड़े पता नहीं कैसे कीड़े हैं, जो आम को खाने वाले कीड़े, जो आम को ख़राब कर देते हैं ना, वो कीड़े आके मेरे ऊपर बैठ रहे हैं। अस्तगफुरुल्लाह। चलो अभी आगे की तरफ बढ़ते हैं, थोड़ा सा टहलते हैं, थोड़ा स्पेंड करते हैं अंधेरा होए तक, क्योंकि सिर्फ अंधेरा होने के लिए हमारे पास सिर्फ आधा घंटा बचा है। जैसे कि मैंने कहा पंद्रह बीस दिन हो चुके हैं, ये वाले जो आम आपको नज़र आ रहे हैं अभी तक तोड़े नहीं हैं, क्योंकि इसका रेट थोड़ा कम चल रहा है, इसीलिए इसको नहीं तोड़े हैं। अगर रेट थोड़ा बढ़ जाता तो उसको तोड़ देते हैं, नहीं बढ़ा है, जो लिया है हमारा farm वो नहीं तोड़ा है, उसको पता नहीं कब तोड़ेगा, क्योंकि जो आम का रेट है ना बहुत कम हो चुका है, होलसेल रेट, और बहुत सारे कीड़े भी खा लिए हैं, और बारिश ना होने की वजह से थोड़े आम भी ख़राब हो चुके हैं। हम लोग आगे की तरफ जा रहे हैं जामुन लेने के लिए। दो दिन तीन दिन पहले हमारे अब्बा आए थे, जामुन तोड़कर घर लेकर आए थे बहुत सारे, अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह, बहुत ही मस्त, बहुत ही टेस्ट थे। मैंने आपको दिखाया भी था लास्ट व्लॉग में शायद, हाँ मैंने आपको लास्ट व्लॉग में दिखाया था जामुन के पेड़ पर चढ़कर। अभी जाते हैं सामने की तरफ, हमारे सामने ही है जामुन के पेड़, दिखाता हूँ आपको। थोड़े से जामुन हम भी खाते हैं, लेकर चलते हैं घर पे, थोड़ा सा चक्कर लगाते हैं। देखो शाम हो चुकी है, आपको दिखाता हूँ मैं यहाँ से नज़ारा थोड़ा सामने जाकर। जामुन के पेड़, ये वाला भी एक पेड़ है, और देखो शाम हो चुकी है, सूरज ढल रहा है, पंद्रह बीस मिनट है सूरज ढलने के लिए। ये देखो, अरे कवर नहीं लेके आए, कवर लेके आते तो हम जामुन थोड़े से तोड़ कर लेके जाते। देखो माशाअल्लाह, इस साइड से दिखाता हूँ थोड़ा, ये देखो माशाअल्लाह बहुत सारे लगे हैं ऊपर नीचे सब। ये देखो माशाअल्लाह। <clears throat> थोड़ा एडजस्ट कर लेना, मेरा गला थोड़ा सा ख़राब है। इसके ऊपर चढ़ के मैं आपको सूरज का व्यू देता हूँ। ये देखो वो रहा सूरज, पंद्रह बीस मिनट है सनसेट होने के लिए।
और मैं ये पत्थर पर चढ़ा हूँ आपको सूरज का व्यू देने के लिए। ये रहा जामुन का पेड़, एक और पेड़ यहाँ है और सामने की तरफ एक तीन चार पेड़ हैं। थोड़े से जामुन लेकर जाते हैं। देखिए यहाँ पर पेड़ पर लगे हैं जामुन, माशाल्लाह बहुत सारे लगे हैं, लेकिन मैं कवर लाना भूल गया। अब्बा ने बोला कवर लेकर जा, जामुन तोड़ के लेके आ सकता है। मैं बोला वहाँ पे एडजस्ट हो जाएगा, कहीं ना कहीं मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर आने के बाद ना कवर मिला ना कुछ। अभी इंतज़ार कर रहा हूँ मैं कवर का, देखते हैं अगर कहीं पर पेड़ पर रखा है कवर तो ले लेते हैं, जामुन तोड़ कर लेकर जाते हैं अंधेरा होने से पहले, क्योंकि देखो टाइम अब भी सिक्स थर्टी हो रहा है अंधेरा। मैं सामने जाकर ढूंढ कर आता हूँ। देखो तोतापरी आम अभी भी लगे हुए हैं माशाल्लाह। मुझे लगा था उसने तोड़ दिया, मुझे मुझे लगा था वो तोड़ दिया है तोतापरी आम, लेकिन वो नहीं तोड़ा है। मेरा आवाज़ जल्दी ठीक हो जाए, क्योंकि कल सैटरडे है, सैटरडे के दिन बकरा मंडी जाना है और वहाँ का भी व्लॉग लेना है। पता नहीं अगर कल तक मेरा गला ठीक हो जाएगा तो बेहतर रहेगा। देखते हैं जैसा भी है, farm का चक्कर लगाते हैं, आपको भी थोड़ी देर दिखाते हैं आज के व्लॉग में farm को। और लास्ट सीज़न के जो आम हैं अभी ख़त्म होने ही वाले हैं, इसको अभी नेक्स्ट वीक पक्का तोड़ देगा ऐसा लग रहा है मुझे। दिखाता हूँ आपको तोतापरी आम और नीलम जो आम कहते हैं, नीलम या पता नहीं क्या नाम है उसका, जो भी है आपको दिखाता हूँ। देखो माशाल्लाह, ये देखो हो चुका है इसका तोड़ने का वक्त। अगर नहीं तोड़ेगा तो पेड़ में ही पक जाएंगे ये माशाल्लाह। ये देखो, और ये वाले शायद है नीलम है या फिर क्या पता नहीं, इसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा है, जो भी इसका नाम है। ये भी तोड़ना बाकी है, पके जाएंगे। देखो ऑलमोस्ट सीज़न ऑलमोस्ट तोड़ने का वक्त आ चुका है उसका। अभी मैं अभी मैं यहाँ आया हूँ कवर लेने के लिए, देखते हैं कवर मिलता है कि नहीं मिलता है। अगर मिल गया ना तो बेहतर होगा। कवर तो नहीं मिला, लेकिन ये जो पेपर है ना ये मिले हैं। इसको थोड़ा सा क्या कहते हैं कार्टून टाइप बना के ना तोड़कर इसमें जमा करते हैं, इसमें जमा करके लेकर जाते हैं, क्योंकि हमारा गांव जो Kalicherla है वो पास में ही पड़ता है, तीन किलोमीटर में। वहाँ पर हमें कवर मिल जाएगा। और माशाल्लाह क्या ही खूबसूरत, देखो क्या ही खूबसूरत सनसेट हो रहा है। वैसे कैमरा वैसे कैमरा जज नहीं कर सकता सनसेट को, आंखें जैसा जज कर सकती हैं। और मैं मेरी व्लॉग्स में ज़्यादातर सनराइज़ सनसेट मौसम के बारे में कहता हूँ, क्योंकि आप लोग फील करना चाहिए, आपको फीलिंग जैसा मैं देख रहा हूँ वैसा आपको फीलिंग आनी चाहिए कि इतना अच्छा मौसम है यहाँ पे, इतना प्यारा सनसेट हो रहा है। इसीलिए मैं मौसम के बारे में, सनसेट के बारे में, सनराइज़ के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा बताते रहता हूँ। चलो अभी ये पेपर लेकर चलते हैं, थोड़े से जामुन तोड़ते हैं। ये देखो वापस मैं चढ़ चुका हूँ। लास्ट पाँच छः व्लॉग पहले भी मैं आया था farm पर और जामुन के पेड़ पर चढ़ा था, क्योंकि जब farm पर आता हूँ तो जामुन दिखते हैं तो मन कर ही जाता है कि ऊपर चढ़ूँ और तोड़ने लग जाऊँ। और सनसेट हो रहा है, यहाँ से आपको नज़र नहीं आ रहा होगा सही से, लेकिन मुझे नज़र आ रहा है, बार बार मैं सनसेट कह रहा हूँ। खैर थोड़े सा जामुन तोड़ते हैं अंधेरा होने से पहले, क्योंकि सिर्फ दस मिनट बचा है अंधेरा होने के लिए। जल्दी जल्दी तोड़ते हैं फिर निकलते हैं। थोड़े से तोड़ा है मैंने और तोड़ लेते हैं, फिर अंधेरा होने से पहले पहले निकल जाते हैं यहाँ से। ये देखो माशाल्लाह माशाल्लाह, माशाल्लाह बहुत सारे लगे हुए हैं यहाँ पर, वहाँ पर, बहुत सारे ऊपर नीचे हर जगह पे लगे हैं। तोड़ लेते हैं। माशाल्लाह बोलिए आप लोग भी, कोई भी नज़र ना लगाएं, हर कोई माशाल्लाह बोलो। चलो वो पेड़ में से उतर चुका हूँ मैं, देखो कैसे पसीना छूट रहा है मेरा। ये पेड़ पर चढ़ते हैं, दूसरे वाले में थोड़े से लगे हैं वो भी तोड़ लेते हैं। वहाँ पर थोड़े से तोड़ा है मैंने, थक जाते हैं ऊपर चढ़ना। देखो वापस चढ़ चुका हूँ ये पेड़ पर, थोड़े से तोड़ करके ना सनसेट तो हो चुका है, नज़र नहीं आ रहा, नज़र नहीं आ रहा होगा आप लोगों को। खैर ये जा चुका है सूरज पूरा नीचे और मैंने तोड़ लिया है अल्हम्दुलिल्लाह, जितना भी हो सका उतना तोड़ा है। और मौसम ना पता नहीं अभी तक बारिश नहीं हो रही है हमारे गांव में। देखो बादल ऐसे आते हैं और चले जाते हैं, बारिश क्यों नहीं हो रही है पता नहीं। दुआ कीजिए आप लोग कि हमारे गांव में बारिश हो, क्योंकि बारिश की थोड़ी कमी हो रही है। दुआ कीजिए आप लोग भी, मैं भी दुआ करता हूँ कि बारिश पड़े अच्छे से, और बहुत ज़रूरी है बारिश भी, और बहुत ज़रूरी है बारिशें पड़ना। अगर बारिश नहीं होगी तो मुश्किल होगा हर किसी के लिए, जो फार्मिंग करता है उसी के लिए नहीं, हर किसी के लिए मुश्किल आ जाएगी अगर बारिश नहीं पड़ा तो। देखो आम नीचे गिरे हुए हैं, धूप के वजह से ख़राब हो जाते हैं ये, इतना टेस्ट नहीं रहते हैं ये वाले। देखो नीचे गिरा है, पूरा पका हुआ है, पता नहीं। खुशबू तो अच्छी आ रही है, देखते हैं लेकर चलते हैं। तो माशाल्लाह इतने सारे तोड़े हैं हमने, एक आधा किलो तक। देखा आपने, थोड़े से जामुन तोड़ लिए हैं हमने आ कर के, थोड़े ऐसा फ़ायदा हो जाता है यहाँ पे। और बहुत दिन बाद आए हैं ना, थोड़ी कसरत भी हो गई है और पसीना भी निकल गया है। मेरी आवाज़ को थोड़ा सा लाइट ले लो, थोड़ा ध्यान से सुनने की कोशिश करो। खैर चलते हैं, सूरज पूरा डूब चुका है, अंधेरा तो नहीं हुआ, अंधेरा होने के लिए और दस पंद्रह मिनट बचा है। हम थोड़ी देर यहाँ पे टाइम स्पेंड करते हैं, फिर निकलते हैं। एक महीने में कैसा चारा उग चुका है देखो, ये ये सारा चारा बैल के लिए है। देखो कितना सारा उग चुका है, कितना बड़ा बड़ा हो चुका है। जब बीस पच्चीस दिन पहले मैं आया था, इसके ऊपर से आराम से चल कर जा सकते थे हम लोग, अभी नहीं जा पाएंगे। और जाएंगे भी तो कैसे जाएंगे, जंगल टाइप हो चुका है। देखो सांप वाप होंगे तो कह नहीं सकते ना। <clears throat> ये पेड़ में थोड़े से और आम बचे हैं। खैर थोड़ी देर बैठते हैं यहाँ पे। देखो बाइक को मैंने वहाँ पे पार्क किया है, थोड़ी देर बैठते हैं फिर निकलते हैं। ये देखो हो चुका है अंधेरा, अभी भी थोड़ा सा उजाला बाकी है, लेकिन क्या कहते हैं पूरा अंधेरा छा चुका है पेड़ों के नीचे। और यहाँ पर जो पानी आता है ना, मैं सोचा पानी रहेगा जब एंटर हुआ था, लेकिन आने के बाद देखा पानी नहीं आ रहा था, क्योंकि पाँच बजे इसका लास्ट टाइम हो जाता है, बंद कर देते हैं इसको। मेन स्विच जो होता है गवर्नमेंट का वो पाँच बजे तक ही रहता है, तो नहीं था पानी। बॉटल में थोड़ा सा पानी पकड़े थे क्योंकि थक चुके थे अल्हम्दुलिल्लाह, बॉटल में पानी था करके थोड़ा सा पानी पी लिया है हमने। अभी चलते हैं यहाँ से, आ चुके हैं बाहर। थोड़ा सा यहाँ पे लॉक करके जाना होता है, बंद करके जाना होता है। तो आज का जो व्लॉग है थोड़ा जल्दी जल्दी निकल गया है, जो farm का व्लॉग था जल्दी जल्दी मैं बात कर दिया जल्दी जल्दी, क्योंकि वक्त बहुत ही कम था इसीलिए। और मेरी वॉइस के लिए थोड़ा सा माजरत चाहता हूँ मैं, क्योंकि गला बैठने की वजह से मैं थोड़ा व्लॉगिंग भी नहीं कर रहा था। आज थोड़ा सा गला सही हुआ है और मैं व्लॉग किया आज farm पर आने के वजह से, वरना आज भी मैं व्लॉग नहीं करता क्योंकि अभी भी सही से खुला नहीं है गला। चलो अभी व्लॉग को यहीं पर समाप्त करते हैं, यहीं पर एंड करते हैं। <clears throat> अगर ये वाला व्लॉग आपको पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपको ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।